हलो फ्रेंड्स सिंपल मशिन्स एटले के साधा यंत्र एटले सूं तेने लगती धर मोस्ट आइमपी बेजिक थियरी अने केटलाक एग्जांपल इना विशे आजे आपने चर्चा करवाना छिए आजना सेशन माझे चर्चा करवाना छिए एब दा टोपिक इंटर्वी नियं मशिन आने लिफ्टिंग मशिन तेहार पछी केटलिक बेजिक टर्मिनोलोजी एमके मिकेनिकल एड्वेंटेज, वेलोसिटी रेशियो, इन्पूट, आउट्पूट, एफिशेंसी, आइडियल मशिन आने पांच धो मोस्ट आइमपी एग्जांपल आटलू आजना सेशन मा आपने चर्चा करवाना छे, तो सौथी पेला जो ये सिंपल मशिन ना एग्जांपल, तो एग्जांपल जोता पेला, यहां हूँ तमने केटलाग फोटोग्राफ दर्शाओ चू, साइकल, पुल्ली, सिजर, एक्स, स्क्रू, अने इन्कलाइन प्लेन, आ बद्दा बाबतो नी अंदर आजे फोटोग्राफ चे, इनी अंदर कोमन सूँ चे, एतमा विचारो, जो आ बद्दा नी अंदर कई बाबत कोमन चेहों आपने लागे चे, तो फर्स्ट, इट कन्वर्ट्स एफट इन्टू यूस्फुल वर्क, यहां बद्दा डिवाइस नी अंदर आपने क आपने जे प्रकार नी जरूरियाद चे, ए प्रकार नू आउट्पुट, ए प्रकार नू वर्क जे चे, आपने अंदर लाखवाना रेशे, सेकंड जोईए कंपाउंड मशीन्स, तो ए जोता पेला आपने फरी पाचा केटलाग एग्जांपल्स जोईए, दाखला तरीके टू विलर, प्रेक्टर, अथफात्वा, क्रेन, लेथ मशीन, आ बद्दान यंदर कोमन चे, तो आब आपने अंदर एक करता वदारे मेकेनिजम, एक करता वदारे मशीन नो उप्योग थायलो छे। जहारे कोयःपन यंत्र एक करता बदारे यंत्रों नु बनावेलू हुए, साधा यंत्रों बेगाकरी ने बनावेलू हुए, एनने क्यावाई SIMPLE MACHINE सुरी, alrededor, COMPOWNKA Monsieur, एक करता सब्हें बने लूए, एनने क्यावाई COMPOWNKA सीच तुजिप युजिशC टेलपी हomosher geOSD पुली, होश्टिंग एक्विप्मेंट, स्क्रू जेक, आब दा जी एग्जांपल छे, एनू उप्योग सेना माट थाई छे, तु लिफ्ट दा हेवी लोड युजिंग लेस एफर्ट, उच्छी एनरजी नो, अथवा एउच्छा फोर्स नो उप्योग करी, अने वधारे हेवी लोड ने सहला थी उचकी शकाई, एना माट जे मशिन ओप्योग थाई, एने केवाई लिफ्टिंग मशिन, बाकला तरीके पुली, लिफ्ट, क्रेइन, स्क्रू जेक, आब दा जे मशिन छे, तो एने केवाई, लिफ्टिंग मशिन, आ थेग यो, क्वेश्चन नंबर वन, अगए क्वेश्चन नंबर टू, टेकनिकल टर्मिनोलोजी, जे अगतियनी व्याख्याओ छे, ए जोईसू, ए समझेता पहला, आपने एक एक एग्जांपल लेए, धारो के आएक उचक निज आपने जानकारत छी है, तो एनी अंदर अपने अगावना चेप्टर माँ अपना अभ्यास करी गया, कि जो अईयाँ जे लोड मुकेलो होई, एया फलक्रम पोईट थी नजीक होई, तो अईयाँ जे एफट लगावववव पड़े, ए ओचो लगाववव पड़ से, धारो माटे, आपने एफट लगाविए छे, पी, यहाँ वजन लगाविए छे, एडले उपर जसे, तो ए एफट जे छे, ए ओच हो होई, एल्स कमपेट टू लोड डबल्यू, बिकोज लेंद इस लेंद इस लेंद इस स्मॉल, आलंबाय ओची छे, आलंबाय वदार छे, एल्ले अध्वाय यांतरिक फाइड, एफ़र एग्जांपल, वीस किलोग्रम नो वजन लगाविए, एन्ने उचे कवाविए, एन्ने उचे कवाविए बेकिलोग्रम चेतल लगाव वो पड़े, तो वीस ना चेद मावे, बेराबर दस, एन्ने क्यावाय, वाय, मेकेनिकल अद्व जे जाए, तो सब जोमाला कोई तो आविरतेह लखाए, इस दे रेश्यो अफ लॉड लिफ्टेड, टु धु अपलाइड एफ़र्ट, या व्जन जे उपर नीबाइच्वाव जासे, तो आ लाइन डाग्रम ड्रो करोई, तो आरि तेन ड्रो करी शेकाई, लोड डबल यु ओपर जाई थे ए डिस्टन्स नापने नामा पिए X सुथा जिए वजये निजिए एक्स डिस्टन्स अन्हें इये एफट जे अपने लगा भीए थे एक्तलो नीचे जाई थे क्योंपने किमाद दिस्टन्स ट्राविल करेज न व्यूशली इना नामा पिए Y and y will be greater than x करान क्या distance वदारे चे वदारे distance टावल करो effort लगाओ एटले थोड़ लोड जे चे ऊपर जासे लोड नी कीमात वदार जासे effort नी कीमात ओसी जासे तो आज ये distance नो ratio चे y अने x एने के वाई velocity ratio clear? distance traveled by effort to the distance traveled by load एनो जे ratio चे that is called as velocity ratio शब्दो मा लख्वोए तो आविर्टे लखाए प्रयतन बड़े कापेलू अंतर एले के आपने जे effort लगावेलो चे एने जे अंतर कापेलू चे एन अने तेज समय मा वजने कापेलू अंतर एले के weight केटलू उपर गयूए एनो जे गुणोत्तर चे एने क्यावाई velocity रेशियो वेग गुणोत्तर थर्ड एक्वेशन वर इस एक्वेशन वर इस एक्वेशन आपने याद राखवानू रेशन नमबर थ्री इन्पूट वेच्वो आजे मेकेनिजम चे एने अपने सूँ आपिये चिये अपना तरफ थी इन्पूट सूंचे इन्पूट चे एफट एफट एप्पलाइड पी चो आफट चे बरबर अन्ने डिस्टंस के लो ट्रावयल करेशे य सो वीनो वर्क इस एक्व़ल टू डिस्टंस इन्टू फ़र्स force into distance, force चे P, distance टाविल करे चे Y, so input is equal to P into Y, एले कि आपने effort P लगाविये ची, अने एना लिदे ये Y चे लो distance टाविल करे चे, so input is प्रायतना बढ़, multiplied by 3 ने कापेलू, अंतर, तो output सुआ से, okay, input माटे इनो definition लखे विताविते लखी शकाई, the work to be done on the machine, is called as input, एले कि आपने machine नी उपर जे work करिये चे, आपने machine नी जे work आपिये चे, एने के वाई input that is P into Y, and it is the multiplication of effort P, and distance traveled by effort Y, अवे आ थे क्यों त्रीजू equation, चोथू equation, what is output, आपने माशीन अपने सुँ आपे चे, तो आपे चे, चोआ load जे चे ने उच की आपे चे, right, X जे तो distance traveled करी, आने load W जे चे उच काई चे, that means output is equal to W into X, अथ्वा इवीर ते कही शकाई, कि the work done by the machine, machine जे work आपने आपे चे, machine जे work करी चे ने के वाउट, and it is the multiplication of effort applied, and the distance, sorry, multiplication of load lifted, multiplied by distance traveled by load, equation number 4, output is equal to W into X, पाँच मूँ equation, efficiency, तो normally, क्या है पाण तमें जाओ, करी दक्स्ता, अदले के एफिक्शन थी, equation आवे, output upon input, right, तो आपने output सूचे, W into X, जे आपने मढ़ियू छे, और input सूचे, P into Y, right, machine आपने सूँ work आपे चे, W into X, आपने मढ़ियू सूँ work आपे चे, P into Y, तो एनो जे गुणोत तर चे, प्रदान ना चेदमा आधान, एनने के वाई कार्यक्षम ता, अथ्वा कार्यदक्स ता, efficiency, आपने आपने एक्वेशन ने यंदर, W into X चे चे, आपने एक्वेशन ने रियर्रेंज करो, आप W upon P लो, तो ये सूँ चे जूँए या, mechanical advantage, आनने X upon Y बराबर सूँ आवे, Y upon X से ले velocity ratio, तो X upon Y ले 1 upon velocity ratio, तो W upon P बराबर mechanical advantage लखी शकाए, आनने Y upon X बराबर velocity ratio लखी सकाए, तो efficiency बराबर आउसे, mechanical advantage divided by velocity ratio, तो आथिक equation number 5, आप 5 equation नो प्योग करी, आने अपने example जेचे, एज स्वाल करीशू, next time is ideal machine, अथवा तो आदर शियंत्रा, तो आदर शियंत्रा येट लेशू, के जेनी अंदर, input अने output बे समान होए, ये लेके, आपने machine ने जे effort आपिये चे, at least output machine आपने आपए चे, machine ने जारों के आपने 100 रूपीय आपिये चे, तो machine परत आपने 100 रूपीय आपिये चे, तो एट आपने machine एने केवाई, आदर शियंत्रा आइडियल मशियं, जे वास्ताव माँ सम्भाव नथी, करण के दरेक machine यंदर अवरोज, ये लेके, गर्शन, friction होये चे, येना लिए थे थोड़ोक लोस यंदर थवा नी सम्भाव ना छे, पन आदर शिरिते, आ लोस थो जो ही ये नहीं, ये डिफिनेशन लग्योई तो आविरते लखाई, if input and output of the machine are same, then it is called as ideal machine, where friction is 0, that is called as ideal machine, तो input and output सरका होई, ये लेके, P into Y बराबर W into X, तो efficiency नोग्योई लखे आपड़े, तो efficiency बराबर output upon input, that means, output is equal to same as input, तो वे उडिजय से, ये ले efficiency आउसे 100 टका, ये लेके, अदर शियंत्र, ideal machine होई, तो येनी efficiency 100 टका होई, येनीज आइडियल मर्शीन केवाई, अवे आज ए equation छे, P into Y is equal to W into X, इनीदर आपड़े value मुक्ये, जे value मुक्ये ली छे, ये रे-रेंज करिये, तो आविटते थासे, Y upon X बराबर P upon W, जो I X ये छेद मावी जसे, और P आबाजुए जसे, So Y upon X is equal to W upon P, Y upon X बराबर सु छे, जो I equation number 2, Y upon X बराबर छे, velocity ratio, आने W upon P बराबर छे, mechanical advantage, एटले के, आदर्श मशीन माटे, velocity ratio बराबर, mechanical advantage थसे, आटाइपने एक्जामपल पॉन, MCQ मा पुछाई शके छे, question पुछाई सके छे, के आदर्श मशीन माटे नी, कई condition साची छे, अथवा, velocity ratio अने, machine mechanical advantage बेई समान होई, एव क्यारे बने, एव कया मशीन माँ थाए, तो जेनी अंदर, friction zero होई, अथवा, ए आदर्श यंत्र होई, ideal machine होई, त्यारे आँ संपव बने छे, तो आँ थाइगियो, topic number six, हवे आपने, आचेप्टर ना, the most IMP simple example गणीशू, धिमे धिमे difficulty level वधाता जेशू, अने आप 5 example गण सो, एला आचेप्टर नो, पेला भाग ना example जेशे, ए आपने गणता आवण से, question number one, example number one, डेटा के गाविर्दा आपेलो जे, a load of 720 kg is lifted by a machine with 30 kg effort, एला एक मशीन आपेलो छे, जेनी मदद थी, 720 kg जेटलो वजन उचकू होई, तो आपने 30 kg जेटलो effort लगावो पड़े छे, तो आँ एक्वेशन number one, एनो क्यो करीशो, mechanical advantage is equal to load W upon P, तो आइन लोड W नी वेल्यो आपेली छे, 720 kg, effort P नी वेल्यो आपेली छे, 30 kg, तो 720 ना चेटमा 30, एला आँसर आउसे 24, so mechanical advantage for this machine is equal to 24, that is the answer of problem number one, एक्दम simple example छे, तीमे तीमे आपने एक्जांपल जे छे, यह अगरा करता जेशू, आणे अगरामा अगरो example पण, आपने गणता आवड से, नाउ example number two, 720 kg वजेनों चेकवा माटने, 30 kg जेटू प्रहतना बढ़लागा वो पड़े छे, तो आज ये डेटा चे पेलाज प्रोब्लेम नों छे, एनी अंदर एक line एड करेली छे, जो velocity ratio, येले के वेग गुणोत्तर 80 आपेलो होई, इसी होई, तो कार्यक्षमता अथवा कार्यदक्षता एफिशेंसी फाइन करो, तो के वीड़ेता करेशू, पेला mechanical advantage, जे आपने पेला example माँ गणिए तो एवज़ेता गणिए गणिए, mechanical advantage is equal to w upon p, that is 24, 720 अपन 30 एड लाव से 24, हवे जो अइस हों आपेलो चे, velocity ratio आपेलो चे 80, आने efficiency फाइन करवानी चे, तो कई उएक्वेशन यूज करीशू, येस, equation number 3, जो आपेलो चे ने तनी जूएक्वेशन, efficiency is equal to mechanical advantage आपने वेलोसिटी रेश्यो, तो mechanical advantage आपने फाइन करवानी चे, equation number 1 ने अंदर, that is 24, velocity ratio आपेलो चे 80, 20 अपन 84, 24 अपन 80, एड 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 परसंटेज, 30 अपने आपने परसंटेज, आव एग्जाम्पल नंबर 3, velocity ratio of a machine is 10, तो यहां velocity ratio आपेलो चे वेड गुणत तो आपेलो चे 10, efficiency आपेली चे 75 परसंटेज, आप मशिन ने कारेक्षम्ता पंचतर तका चे, तो XOAC Newton जेटला प्रयत्न बढ लगती, केटलू वजन हुचके शकाए How much load can be lifted using 180 Newton effort तो पहला ज़े data आप एलो चला के लिए velocity ratio 10 efficient is 75 percentage एले के 75 upon 100 that is 0.75 P is given as 180 Newton find out W तो सौथी पहला आट आपनो example होए तेयर आपने equation number 3 नो उप्योग करीशू और उनके efficiency आप लीशे चेर टम आपेली वोए एए equation आप योग करवानो तो efficiency बराबर output अपन input mechanical advantage अपन velocity ratio तो इनिंदर सुआ आपेलो चे efficiency आपेली चे 0.75 mechanical advantage नथी आपेलो velocity ratio आपेलो चे 10 तो इनि value मुको एले mechanical advantage मार से 0.75 into 10 that is 7.5 mechanical advantage मढ़ी गयो अवे BG line How much load can be lifted with 180 Newton effort एले के P बराबर 180 होए तो W find करो तो कई equation यूज करी सू yes equation number 1 आ equation नो प्यो करी सू तो एनि अंदर mechanical advantage बराबर आपेलो चे 7.5 load W नथी आपेलो एए find करवानो चे आपन एफट P एए आपेलो चे 180 Newton तो आईया equation मा value मुको एले W बराबर आपेलो 7.5 into 180 that is 1350 Newton एले के this is the answer of this problem आप मशिन नी अंदर जो XOC Newton जेट लो effort लगाओ तो एनो उप्यो करी आने 350 Newton जेट लो लोड जे छे ए उचकी सकाई छे lift करी सकाई छे that is the answer of this problem I hope आप आप तमने समझाएगी वो से problem number 4 आए डेटा तमने माचो वीडियो एन स्टोप करी दो आने धमें जाते आप problem solve करवानी ट्राइ करो जो न आवडे तो फरीपाचो प्ले करी आने तमने जोई शको छो डेटा माचे अ सिंपल मशीन लिफ्ट लोड ओ 50 किलोग्राम विद एफट ओ 10 किलोग्राम यह लेके डबल यॉ आप लूचे पचास किलोग्राम अने ये पचास किलोग्राम उचकवा माटे 10 किलोग्राम जेटलो एफट पी लगावा पड़े छे तो मेकेनिकल अद्वेंटेज फाइंड करी शक्ये डबल अपन पी पर थी बीजी लाइन लोड इस लिफ्टेट बाइ 10 सेंटिमेटर वाइल एफट इस एपलाइट फोर 60 सेंटिमेटर इस्टंस यह लेके 10 सेंटिमेटर जेटलोग्राम वजन उचकवा माटे एफट जे लगावो पड़े छे एए 60 सेंटिमेटर जेटलोग खसेड़ू पड़े छे तो फाइंड आउट एफिशेंसी, वेलोसिटी रेश्यो और मेकेनिकल अद्वेंटेज तो पेलू एक्वेशन एक्वेशन नमबर वन नो उप्योब करिये तो मेकेनिकल अद्वेंटेज बराबर डवल्य ओपन पी, डवल्य अपने फाइंड कर आपेलू छे 50 किलोग्राम, एफट 10 छे तो 50 पाग्या 10 तो मेकेनिकल अद्वेंटेज आऊ से 50 अपन टेंड लट इस 5 तो मेकेनिकल अद्वेंटेज मढ़ी गयो हवे बीजू, वेलूसिटी रशियो बराबर अपने एक्वेशन चे y अपन एक्स, तो y यहां पेलू छे 10 cm y is the distance traveled by effort and x बराबर distance traveled by load तो यहां पेलू छे 10 so 60 upon 10, 2 cm चे तो वेलूसिटी रशियो बराबर आउसे 60 upon 10, that is 6 answer number 2, velocity ratio is equal to 6, अवेशवाव से efficiency find करवा माते, equation number 3, बराबर, यहां पने आवर से step number 3, efficiency is equal to mechanical advantage upon a velocity ratio in 200, में बराबर आपने find करवा लूचे 5 velocity ratio that we have found 6 so 5.6 into 100% that is efficiency is equal to 83.33 percentage that is the answer of this problem, तो आप पराबर आपने अवेशवाव से mechanical advantage 5 velocity ratio 6 and efficiency 83.33 percentage, so I hope it is clear to you now example number 5 एक यंत्र मा 1 kN ना बढ़ती 8 kN जेटलू वजन उचकी शकाई चे obviously mechanical अवर से 1 आप एलू छे तो mechanical advantage बराबर W आपन P, 8 आपन 1 जेटलू तो गने इक देवानू आप पेली लाइन थे गई, पेला लाइन उपर थे आपने पेलो answer आपड़ी जेओ, हवे बीजी लाइन जेरे 20 मीटर जेटलू अंतर कापसी होई, त्यारे वजन 1 मीटर जेटलू अंतर कापे चे एलेकि एफट पी जेचे एफ 20 मीटर जेटलू खसे चे, वाइ बराबर 20 जे तो एफ लोड डबल्यू जेचे, एफ 1 मीटर जेटलू अंतर कापे चे, X is equal to 1 मीटर तो स्टेट जेटलू जेटलू स्टेप नूम्बर 4, सुआ होको से, जेटलू जेटलू आपे लोडबल्यू जे कापान जेटलू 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 so mechanical advantage बेराबर 8 velocity ratio बेराबर 20 8 नाचेद मा 20 efficiency आउसे 40% that is the answer of problem number 5 आप्रोब्लेम नियंदर 3 तॉम आपने find करेला छे mechanical advantage 8 velocity ratio 20 efficiency is equal to 40% तो मित्रो आना सिवे ने अपने घनाबदा एक्जम्पल छे ए आपने बीजा फाग नियंदर जोईसू आया बोक्स से नियंदर आवी जैसे एलिंक आवी जैसे तो आपनों भविश्य खूब सारू बने बाराद्यस ने सारा नागरिक बनो क्यों तमामे देर्थे मित्रों ने खूब कूब